Lenovo ThinkBook 15 नाम तो सुना होगा। ये laptop इन दिनों काफ़ी चर्चा में है और काफ़ी ज़्यादा सेल भी हो रहा है और लोगों की इस laptop को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज भी आ रही है मुझे। तो मैंने सोचा इस laptop का हम कंपैरिजन वीडियो भी बना देते हैं Lenovo IdeaPad Slim 5 Pro laptop के साथ में। दोनों ही laptop में आपको काफ़ी ज़्यादा सिमिलरिटीज देखने को मिल जाती है, इस वजह से आप कंफ्यूज भी हो रहे होंगे और आप ये समझ नहीं पा रहे हो कि आपको कौन सा laptop बाय करना चाहिए। अगर आप इन दोनों ही laptop को लेकर कंफ्यूज हो तो डेफिनेटली गाइस ये वीडियो आपको एंड तक जरूर से देखना चाहिए। यहाँ पर आप अपना laptop डिसाइड कर पाओगे। इन दोनों ही laptop में आपको काफ़ी अच्छे यूनिक फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। और दोनों ही laptop पर मेरे डेडिकेटेड वीडियोज भी है, आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगी, आप जाकर अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और laptop से रिलेटेड कंटेंट देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करो ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर आपका बजट सेवेंटी थाउजेंड तक है और आपको इस बजट में एक best laptop बाय करना है वीडियो एडिटिंग के लिए, ग्राफिक्स डिजाइनिंग के लिए या फिर कलर करेक्शन के लिए या थ्री डी मॉडलिंग या ऑटोकेड के लिए, तब उस सिचुएशन में आप इन दोनों ही laptop को कंसिडर कर सकते हो। अगर आपको एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स के साथ में एक लाइट वेट laptop बाय करना है तो आप Lenovo के IdeaPad Slim 5 Pro laptop को कंसिडर कर सकते हो। और ये laptop एक प्रीमियम क्वालिटी का laptop है। अगर आपका बजट कम है तो आप Lenovo के ThinkBook laptop को भी कंसिडर कर सकते हो। फिलहाल इन laptops की प्राइस बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि ये laptop deal of the day में लिस्ट है। जनरली ये laptop हमें सेवेंटी थाउजेंड के बजट से ऊपर ही देखने को मिलते हैं। तो अगर आपको एक best laptop बाय करना है लॉन्ग टाइम यूजेज के लिए तो आप इन दोनों में से कोई भी laptop कंसिडर कर सकते हो। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इन laptops में आपको क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलते हैं। सबसे पहले बात करें सीपीयू की, तो Lenovo के ThinkBook laptop में हमें इंटेल का core i five double one three five G seven CPU देखने को मिल जाता है। टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की बेस्ट क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाएगी और फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाती है। चार कोर आठ थ्रेड का सीपीयू रहेगा और इसमें आपको आठ एम बी की लेवल थ्री कैश मेमोरी देखने को मिल जाएगी। तो इस सीपीयू पर आप हेवी टास्क कर सकते हो, मल्टीटास्किंग कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो और ग्राफिक्स वाले काम भी कर सकते हो। अगर गाइस आप कैजुअल गेमिंग भी करना चाहते हो वो भी आप आसानी से कर पाओगे। सेम ही सीपीयू हमें Lenovo के IdeaPad Slim 5 Pro laptop में भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोनों ही laptop की परफॉर्मेंस सिमिलर रहने वाली है। रैम की बात करें तो Lenovo के ThinkBook laptop में आपको आठ जीबी की डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की रैम देखने को मिल जाती है और इस laptop में हम रैम को चालीस जीबी तक अपग्रेड कर सकते हैं। तो अगर आप फ्यूचर में ज़्यादा रैम अपग्रेड करना चाहते हो अपने laptop में, तब उस सिचुएशन में आप Lenovo के ThinkBook laptop को कंसिडर कर सकते हो। वहीं पर Lenovo Ideapad Slim 5 Pro laptop में भी हमें सिक्सटीन जीबी की डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की रैम देखने को मिल जाती है और ये ऑन बोर्ड रैम रहने वाली है। मतलब कि इस laptop की रैम को हम एक्सटेंड नहीं कर सकते हैं। बट मेरे हिसाब से सिक्सटीन जीबी ऑलमोस्ट इनफ है, आपको यहाँ पर रैम अपग्रेड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। storage की बात करें तो Lenovo के ThinkBook laptop में हमें वन टेराबाइट की हार्ड ड्राइव देखने को मिल जाती है और ये 7200 आरपीएम वाली हार्ड ड्राइव है, तो इसकी रीड एंड राइट स्पीड काफी अच्छी रहती है। इसी के साथ में हमें टू फिफ्टी सिक्स जीबी की M dot two S S D देखने को मिल जाती है और अमेजन पर इस laptop के बहुत सारे वेरिएंट अवेलेबल है अलग अलग स्टोरेज के साथ में, तो आपको जो बेटर लगे और जिस पर ऑफर चल रहा हो वो वाला कंसिडर कर सकते हो। वहीं पर हम बात करें Lenovo IdeaPad Slim 5 Pro laptop की, तो इसमें आपको फाइव ट्वेल्व जीबी की M dot two S S D देखने को मिल जाती है और आप इसको रिप्लेस करके अपग्रेड कर सकते हो। और इस laptop में भी आपको अलग अलग स्टोरेज के साथ में अलग अलग वेरिएंट अवेलेबल मिल जाएंगे। तो दोनों ही laptop की स्टोरेज को लेकर आपको कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलेगा। अब ग्राफिक्स की बात करें तो लेनोवो के thinkbook laptop में आपको इंटेल आयरिस एक्सी ग्राफिक्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और ये एक इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स रहने वाला है। वहीं पर Lenovo Ideapad Slim 5 Pro laptop में आपको Intel Iris Xe integrated graphics का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इसके साथ में एनवीडिया का M X four fifty graphics भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको दो जीबी की G D D R six type की मेमोरी देखने को मिल जाती है। तो अगर आपको डेडिकेटेड ग्राफिक्स वाला laptop बाय करना है तब आप लेनोवो के Ideapad Slim 5 Pro laptop को कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर गाइस आप कैजुअल गेमिंग भी कर पाओगे, इसकी परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त रहेगी। अब डिस्प्ले की बात करें तो लेनोवो के thinkbook laptop में हमें 15.6 इंच की फुल एच डी IPS panel की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और हमें यहाँ पर एंटी ग्लेयर कोटिंग भी देखने को मिल जाएगी। 300 नाइट्स और 100% S R G B colour gamut हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो इस laptop की डिस्प्ले काफी औसम रहने वाली है। यहाँ पर आप कलर करेक्शन का काम कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो और ग्राफिक्स वाले काम भी आसानी से कर सकते हो। डिस्प्ले को लेकर आपको कोई भी डाउट नहीं रखना है। अगर आपको लेनोवो के thinkbook laptop से अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो आप Lenovo Ideapad Slim 5 Pro को कंसिडर कर सकते हो। इसमें आपको 14 इंच की 2.2 के रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और ये आईपीएस पैनल के साथ में आने वाली है। इसमें आपको एंटी ग्लेयर कोटिंग देखने को मिल जाएगी। 300 नेट्स और 100% S R G B colour gamut का सपोर्ट इस laptop में भी देखने को मिल जाता है और इसमें हमें सिक्सटीन रेशियो टेन की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो अगर आप वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो या प्रोडक्टिविटी का काम करते हो तब उस सिनेरियो में ये laptop आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है। अब बैटरी की बात करें तो लेनोवो के thinkbook laptop में आपको three cell forty five watt hour की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिल जाती है और laptop के साथ में आपको 65 वोट का एसी अडेप्टर भी देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको रैपिड चार्ज प्रो टेक्नोलॉजी का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है। तो इस laptop में आपको आसानी से 4 से 5 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। वहीं पर लेनोवो के Ideapad Slim 5 Pro laptop में भी आपको three cell fifty six watt hour की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिल जाती है और इस laptop के साथ में भी आपको 65 वोट का एसी अडेप्टर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर बैटरी बैकअप थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा thinkbook के कंपैरिजन में। तो अगर आपको अच्छी बैटरी बैकअप वाला laptop बाय करना है तो आप स्लिम 5 प्रो laptop को कंसिडर कर सकते हो। वेबकैम की बात करें तो लेनोवो के thinkbook laptop में हमें एच डी वेबकैम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इसमें हमें प्राइवेसी शटर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके साथ में ड्यूल अरे डिजिटल माइक्रोफोन्स के भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और इसमें आपको वेक ऑन वॉइस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो हमें यहाँ पर काफी अच्छा वेबकैम का ऑप्शन देखने को मिलने वाला है और इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी रहने वाली है। वहीं पर लेनोवो के Ideapad Slim 5 Pro laptop में आपको I R enabled webcam का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और ये एच डी वेबकैम रहने वाला है। इसमें भी आपको ड्यूल अरे डिजिटल माइक्रोफोन्स के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे।
इस laptop में आपको विंडोज़ हेलो फेस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसकी मदद से आप अपने laptop को फेस से अनलॉक कर पाओगे। तो ये वाला फीचर आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। कीबोर्ड की बात करें तो आपको दोनों ही laptop में बैकलिट कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लेनोवो के thinkbook laptop में आपको फिंगरप्रिंट रीडर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आपको पावर बटन में माउंट किया हुआ मिलेगा। लेकिन लेनोवो के ideapad slim 5 pro laptop में आपको फिंगरप्रिंट रीडर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर आप डिसअपॉइंट हो सकते हो। कनेक्टिविटी की बात करें तो आपको दोनों ही laptop में वाईफाई 6 का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके साथ में ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप 5G कनेक्टिविटी को आसानी से यूज कर पाओगे। कनेक्टिविटी को लेकर आपको कोई भी डाउट नहीं रखना है। लेनोवो के thinkbook laptop में आपको TPM 2.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और ये आपके laptop के डेटा को प्रोटेक्ट रखती है। लेनोवो के ideapad slim 5 pro laptop में आपको TPM 2.0 का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो आपको दोनों ही laptop में 2 वाट के ड्यूल स्पीकर देखने को मिल जाएंगे और आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो ऑडियो क्वालिटी दोनों ही laptop की काफ़ी अच्छी रहने वाली है। अब वेट की बात करें तो लेनोवो के thinkbook laptop का वेट 1.7 केजी के अराउंड रहने वाला है और ये डुअल टोन फिनिश में आता है और इस laptop की हिंज 180 डिग्री तक रोटेट हो जाती है। वहीं पर Lenovo Ideapad Slim 5 Pro laptop का वेट 1.3 केजी का रहने वाला है और दोनों ही laptop में हमें टॉप कवर मेटल का देखने को मिल जाएगा। तो इन दोनों ही laptop की बिल्ड क्वालिटी भी टॉप नॉच रहेगी। क्वालिटी को लेकर आपको कोई भी डाउट नहीं रखना है। आपको दोनों ही laptop में विंडोज 10 फ्री देखने को मिल जाएगा और MS Office 2019 फ्री देखने को मिल जाएगा। दोनों ही laptop को आप विंडोज 11 के साथ अपग्रेड कर पाओगे, आपको फ्री अपडेट देखने को मिल जाएगा। अब पोर्ट्स की बात करें तो आपको लेनोवो के thinkbook laptop में एक four in one card reader का स्लॉट देखने को मिल जाता है, दो USB 3.2 generation 1 type A के पोर्ट देखने को मिल जाएंगे, एक USB type C का पोर्ट देखने को मिल जाता है, एक थंडरबोल्ट पोर्ट देखने को मिल जाएगा, एक RJ45 LAN port देखने को मिल जाएगा, एक HDMI port देखने को मिल जाता है और एक 3.5 mm का हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो जैक देखने को मिल जाएगा। तो इस laptop में सभी जरूरी और लेटेस्ट पोर्ट के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वहीं पर लेनोवो के ideapad slim 5 pro laptop में भी आपको एक multi format SD card reader slot देखने को मिल जाता है, दो USB 3.2 generation 1 type A के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं और दो USB 3.2 generation 1 type C के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं, एक HDMI का पोर्ट देखने को मिल जाएगा और एक 3.5 mm का हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो जैक देखने को मिल जाएगा। तो इस laptop में भी आपको अच्छे खासे पोर्ट्स के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो देखो इस कंपैरिजन से पता चलता है कि दोनों ही laptop अपनी अपनी जगह पे बेस्ट है। अगर आपको एक लाइट वेट laptop चाहिए डेडिकेटेड ग्राफिक्स के साथ में तो आप लेनोवो के ideapad slim 5 pro laptop को कंसिडर कर सकते हो। इस laptop में आपको IR इनेबल्ड वेबकैम भी देखने को मिल जाता है। इसकी मदद से गाइज आप अपने laptop को फेस से अनलॉक कर पाओगे। हालांकि इस laptop में आपको फिंगरप्रिंट रीडर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, तो इस वजह से आप डिसअपॉइंट हो सकते हो। बट फेस अनलॉक वाला फीचर इस laptop को और भी ज़्यादा खास बना देता है और इसका वेट भी काफ़ी ज़्यादा कम रहने वाला है और इस laptop की डिस्प्ले 16:10 की रहने वाली है, तो ये भी आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी। अगर आपका बजट कम है और आपको एक best laptop बाय करना है और उसकी रैम को आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हो तो आप लेनोवो के thinkbook laptop को कंसिडर कर सकते हो। इसमें आपको हाइब्रिड storage का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और आप इस laptop की रैम को फोर्टी जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। तो ये फीचर आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे। तो आप दोनों ही laptop में वीडियो एडिटिंग और कलर करेक्शन का काम आसानी से कर सकते हो और ग्राफिक्स डिजाइनिंग भी आसानी से कर सकते हो। तो अब आप यहाँ पर खुद डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा laptop बाय करना है। अगर आपको ये laptop बाय करने हैं तो Best Buy Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर जरूर से चेकआउट कर सकते हो। और laptops को लेकर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहाँ पे मैसेज करो, मैं आपको जरूर से रिप्लाई करूँगा। और अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक वॉच किया है तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।